नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Sujeet Kumar Incredible IAS Academy में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का वीडियो जो है ये बिहार स्पेशल की सीरीज चल रही है, उसकी आज तीसरा पार्ट है। मैं कोशिश करता हूं कि पूरा का पूरा इस तरीके से आपको पढ़ाऊं कि यहां के बाद आपको फिर किसी दूसरे चैनल, किसी दूसरे टीचर या किसी दूसरे BOOK से पढ़ने की कोई जरूरत ना पड़े। ये हमारी कोशिश है, लेकिन ये कोशिश हमारी तब कामयाब होगी जब आप हमारे साथ चलेंगे, जब आपके अंदर भूख होगी वही वाली जो मेरे अंदर भूख होगी। मुझे आपको पास कराने की जिम्मेदारी दी गई है और आपको ही जिम्मेदारी है किसी भी हालत में 67 और CDPO हाथ से निकल ना जाए। उसके लिए आपको मेरा साथ देना होगा। एक बार आप मेरा साथ दीजिए, रिजल्ट तो झक मार के आएगी। तो चलिए दोस्तों, आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। आज जो शुरुआत करेंगे मगध का उत्कर्ष। आइए इसमें जो इंपॉर्टेंट पार्ट है उसको ट्रिकी और स्टोरी के थ्रू जो है आपके दिमाग के अंदर रखने की कोशिश करेंगे, क्योंकि बिहार स्पेशल एक बहुत बड़ा अहम रोल अदा करता है बीपीएससी में। अगर इसको नजरअंदाज कर दीजिएगा तो फिर रिजल्ट भी आपको नजरअंदाज कर देगा। मगध का नाम सर्वप्रथम उल्लेख जो है कहां पे मिलता है? अथर्ववेद में मिलता है। ध्यान रखिएगा, मगध जिसका दूसरा कोई मगन रहने वाला है ही नहीं है। बस ट्रिक से समझिए, मगध यानी इसका कुछ भी मगन, मतलब सब कुछ मगन में है, यानी इसका जो उल्लेख मिलता है वो अथर्ववेद में मिलता है, जिसका कोई अर्थ नहीं है। और मगध है कहां? बिहार में, जो कि हम पहले भी बता चुके हैं कि बिहार का उल्लेख जो है कहां पे मिलता है? अथर्ववेद में, जिसका कोई अर्थ ही नहीं है। बिहारियों का कोई अर्थ है क्या? आपका कोई अर्थ है क्या? जरा सोचिए तो। बस ट्रिक के थ्रू दिमाग में रखिए, हर चीज रट्टा नहीं जाता है, और अगर अधिक रटने की कोशिश कीजिएगा तो ये रटा हुआ बस एक बार आपसे बदला लेगा, और वो एग्जाम के दिन जो संडे वाला दिन होगा वही 12 से 2 के बीच में खतरनाक रोल अदा करेगा और आपको गिरा देगा। इसलिए कोशिश कीजिए। अब आते हैं वैदिक साहित्य में मगध के लोग को जो है वात्य का शब्द का प्रयोग किया गया, वात्य वैदिक साहित्य में। आइए नेक्स्ट जो है उल्लेख हुआ जिसका अर्थ होता है पतित। मगध राज का उल्लेख जो है महाभारत में भी मिलता। अब ये इंपॉर्टेंट हो गया, यानी कि आप मगध के हैं, कोशिश समझिए बात को। इसका उल्लेख जो है कहां मिल रहा है? महाभारत में मिल रहा है। महाभारत के अनुसार गंगा के दक्षिण भाग में, गंगा के जो दक्षिण भाग है यानी कि नीचे वाला भाग में मगध तथा उत्तरी भाग में विदेह राज स्थित था, और उत्तर में जो है वो क्या स्थित था? विदेह, और नीचे में क्या था? मगध। क्लियर है ना? मगध की राजधानी जो थी वो राजगीर थी, अभी राजगीर थी, उस समय जो था गिरिव्रज था। एकदम ध्यान से सुनिएगा, अथवा राजगृह।
उसी का नाम है, यानी कि मगध जो है उसकी राजधानी कहाँ है? राजगीर। एक पॉइंट तो ये याद रखिएगा, इसका उल्लेख जो है अथर्ववेद में मिलता है। और तीसरा बात, महाभारत में इसका उल्लेख हुआ है। इसकी राजधानी राजगीर कहिए, राजगिरी कहिए, गिरिब्रज कहिए, जहां जो कहना कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट आते हैं बृहद्रथ वंश। अब यहां के बाद एक एक वंश के बारे में थोड़ा सा समझते हैं डिटेल से, ताकि मजा आ जाए। बृहद्रथ वंश क्या है? महाभारत तथा पुराणों के अनुसार चेदीराज वसु के पुत्र जो थे वो बृहद्रथ के द्वारा जो है बृहद्रथ वंश की स्थापना की गई थी। और इस वंश का सर्वाधिक प्रतापी राजा जो था वो जरासंध था। जरासंध का विवाह मथुरा के राजा कंस की बहन से हुआ था। मथुरा के राजा जो कंस था उसी की बहन से हुआ था। अब इसमें सुजीत सर याद क्या रखने लायक है? बस याद इसमें रखने लायक जो है बृहद्रथ वंश से ही जरासंध आए। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि वृद्ध जरासंध जो था इसमें कौन से वंश से था, तो याद रखिएगा बृहद्रथ वंश से था। और इसकी शादी जो हुई थी वो मथुरा के जो राजा कंस थे, जो कि श्री कृष्ण के मामा थे, क्लियर हो रहा ना, उनकी बहन से हुई थी। महाभारत के अनुसार श्री कृष्ण की सहायता से पांडव पुत्र भीम ने जरासंध को मल्ल युद्ध में पराजित करके उसकी हत्या कर दिया था। जरासंध को किसने? भीम ने मल्ल युद्ध में। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। बृहद्रथ वंश का अंतिम राजा जो था वो रिपुंजय था। बहुत इंपॉर्टेंट है, अंतिम राजा बृहद्रथ वंश का कौन है? रिपुंजय है। वह एक कमजोर और अयोग्य शासक था। उसके मंत्री पुलिक ने उसकी हत्या करवाकर उसके पुत्र को राजा बनाया। एक चीज हमेशा ध्यान रखिएगा, जिस वंश का उदय हुआ है उसके सूरज अस्त होंगे ही होंगे, और जब सूरज अस्त होगा तो उस सूरज को अस्त करने में जो अहम भूमिका रहेगी वो उसके सेनापति का ही रहेगा। जहां पूरे प्राचीन काल देख लीजिए, मध्य काल देख लीजिए, आधुनिक काल देख लीजिए, पलासी देख लीजिए, सब जगह वही तमाशा आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ये कुछ ट्रिक है जिसको ध्यान रखिएगा ना तो मजा आ जाएगा पढ़ने में। पढ़िए इसे जैसे लगे पढ़ाई से आप खेल रहे हैं। सही बात बता रहा हूं और दिल की बात बता रहा हूं। पढ़िए इस तरीके से नहीं जो डिप्रेशन, स्ट्रेस, टेंशन के साथ पढ़ रहे हैं, तो फिर वो पढ़ा हुआ जो है कभी भी आपका सार्थक नहीं है, बल्कि वो कूड़े की तरह आपके दिमाग में जा रहा है और कूड़े की तरह आपके दिमाग से बाहर निकल जाएगा। कभी वो डायमंड देगा ही नहीं। और हंसते खेलते मुस्कुराते मजे के साथ में पढ़िएगा तो जो डाटा अंदर जाएगा वो डायमंड के साथ में बाहर निकलेगा, जो आपकी जिंदगी को बदल के रख देगा। सोचना आपको है। चलिए आते हैं मगध में। अब थोड़ा सा डिटेल करते हैं मगध का, मजा आ जाएगा। <coughs> सॉरी, मगध का सर्वप्रथम उल्लेख जो है ऊपर में ही बता दिया था, अथर्ववेद में मिलता है। क्लियर है?
बौद्ध धर्म का समर्थक था। इसमें जो राजा हुए हर्यक वंश, शिशुनाग वंश और नंद वंश। क्लियर है? यहां पे हर्यक वंश बौद्ध धर्म से और नंद वंश जो है जैन धर्म के समर्थक थे। बस ध्यान से सुनना है। इसके संस्थापक जो है हर्यक वंश के संस्थापक, ध्यान से रखिएगा, बिंबिसार। शिशुनाग वंश के जो है शिशुनाग और नंद वंश के महानंदी या महापद्मनंद। क्लियर हुआ? कोई दिक्कत तो नहीं ना है? आइए आगे चलते हैं। अब देखिए, अभी जो हम आपको बताने वाले हैं वो पूरा का पूरा हर्यक वंश बिंबिसार के बताने वाले हैं। पितृहंता पुत्र जो है अजातशत्रु है, जिसको कुनिक भी कहा जाता है। एकदम ध्यान से सुनिएगा, डेट छोड़ दीजिए, मेरे कहने पे छोड़ दीजिए, डेट सबका जाएगा हवा में। बस आपको जितनी पॉइंट बता रहा हूं वो समझिएगा। पितृहंता पुत्र जो है वो कौन है? अजातशत्रु कुनिक। इसकी माता जो है वो कौन है? चेलना। पत्नी जो है वजीरा, प्रसेनजित की पुत्री थी। प्रथम बौद्ध संगति राजगीर की सप्तपर्णी गुफा में महाकश्यप के नेतृत्व में संपन्न हुआ था। बुद्ध का शिक्षा विभक्त सुत्त पिटक और विनय पिटक यहीं से था। दूसरा है शिशुनाग वंश। इसका विवरण हर्यक वंश के अंतिम शासक नागदशक को एक योग्य अमात्य के अपदस्थ करके शिशुनाग वंश की नींव रखी गई। हर्यक वंश के अंतिम शासक जो थे नागदशक को एक योग और आमत्य ने अपदस्थ कर दिया और शिशु नागवंश की नींव रखी गई, जिसकी राजधानी जो थी वो कहां थी? वैशाली थी। ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आते हैं। अब रहा कि सुजीत सर यहां पे अगर वैशाली भूल जाओ तो ऐसे भी याद रखिएगा, जो शिशु होता है ना, सबके सब क्या होता है, एकदम वैभवशाली जैसा होता है, हमेशा ध्यान रखिएगा। तो वैशाली ऐसे याद रखिएगा। नंदवंश, इसके संस्थापक जो थे महानंदी यानी कि महापद्मनंद, इनकी उपाधि जो है एक राट या एक छत्र की उपाधि इनको दिया गया है। परशुराम के अवतार थे, सर्व छत्रांक यानी कि क्षत्रियों का नाश करने वाला, और मित्र व्याकरणाचार्य पाणिनि। चलिए आइए, चलिए, इसके आठ पुत्र हुए। सौ वर्षों का इसका पूरा का पूरा नंदवंश का शासन था। पांडुक, पांडुगति, भूपाल, राष्ट्रपाल, गोविशनाक और दश सिद्धक और कुवैत, साथ साथ में घनानंद जो कि अंतिम शासक था, सिकंदर के समकालीन चाणक्य की सहायता किया था। अब देखिए थोड़ा सा और आगे आइए।
राजधानी वैशाली। कालशोक या काकवर्ण, जिसकी राजधानी को परिवर्तित करके वैशाली से कहां कर दिया? मगध की राजधानी पाटलिपुत्र में कर दिया। द्वितीय बौद्ध संगति इसी के टाइम में होता है। बौद्ध संघ विभक्त हो जाता है स्थविर और महासंघिका में। यहां पे पितृहंता पुत्र देखिएगा तो उड्डयनी आ जाता है, जो कि जैन धर्म का समर्थक होता है। थोड़ा सा हल्का सा इसको समझ लीजिए, नहीं भी समझ में आए तो घबराने की जरूरत नहीं है, नीचे पूरा क्लियर करेंगे। बस एक बार थोड़ा सा फॉर्मेटिंग के थ्रू आपको समझा देते हैं। राजधानी परिवर्तन राजगिरी से कहां कर दिया गया? पाटलिपुत्र पटना, जो कि गंगा और सोन के संगम पर स्थित है। पटना जो है, जो अभी जहां पे आप निवास कर रहे हैं वो कहां पे है? तो ध्यान रखिएगा, सोन और गंगा इन दोनों के संगम पे ही पटना स्थित है। चलिए थोड़ा सा अब एक एक करके डिटेल से समझते हैं ताकि मजा आ जाए। हर्यक वंश, सबसे पहले हर्यक वंश, बृहद्रथ वंश के अंतिम शासक जो थे रिपुंजय की हत्या करके बिंबिसार सत्तासीन हुआ और हर्यक वंश की स्थापना करता। हर्यक वंश बिंबिसार याद रहेगा ना। कूटनीति के साथ साथ में योद्धा भी था। बिंबिसार की कूटनीति के अंतर्गत अनेक राज्यों से वैवाहिक संबंध स्थापित किए गए। उसने लिच्छवी नरेश चेटक की पुत्री चेलना और कौशल नरेश प्रसेनजित की बहन कौशला देवी से मद्र राज की राजकुमारी क्षेमा के साथ विवाह किया। विवाह किया। और बिंदुसार कौशल नरेश, थोड़ा सा समझ लीजिए ताकि मजा आ जाए, कुछ पॉइंट को बता दे। कौशल नरेश के, के द्वारा दहेज में कशिया ग्राम आधुनिक काशी इसी को मिला था। बिंबिसार ने अंग राज्य पर अधिकार कर लिया, मगध की राजधानी राजगृह स्थापित किया और बिंबिसार के शासन काल में ही मगध साम्राज्य का उत्कर्ष शुरुआत हो जाती है। और बिंबिसार जो है अवंती राज्य के शासक चंड प्रद्योत की चिकित्सक हेतु राजवैद्य जीवक को जो है उज्जैन भेजा जाता है, जिससे दोनों राज्यों के साथ में मैत्रीपूर्ण संबंध स्थापित किया जाता है। इतनी बातें पढ़ाऊंगा, अभी जो मैंने बताया आपके दिमाग में नहीं गया होगा, एकदम हंड्रेड परसेंट तय है, लेकिन अब जो जाएगा वो चला जाएगा। अब देखिए हर्यक वंश, बृहद्रथ वंश के अंतिम जो शासक हुए वो रिपुंजय की हत्या कर दी गई। बृहद्रथ वंश के अंतिम राजा रिपुंजय की हत्या कर दी गई, लेकिन इसमें जो प्रतापी राजा था वो जरासंध था, जो कि ऊपर में ही मैंने बताया था। अब ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। इसके अंतिम शासक जो होता है रिपुंजय, जो कि अयोग्य भी होता है, कुशल भी नहीं होता है, मतलब किसी काम का नहीं होता, रिपुंजय अंतिम होता है। इसको जो है मार के बिंबिसार जो है इसमें अपनी सत्ता को स्थापित करके हर्यक वंश की स्थापना कर देता है।
बिंबिसार ही इकलौता, इकलौता सॉरी, पहला ऐसा शासक होता है जिसने अपनी वैवाहिक संबंध स्थापित करके उस क्षेत्र को हासिल किया गया। यहीं से शुरू हुआ। हमेशा जो अगर देखिएगा तो दो तरीके से किया जाता था। एक तो होता था युद्ध करके जीता जाता था, दूसरा जो होता था वो वैवाहिक नीतियां से किया जाता था। ध्यान से सुनिएगा। लेकिन अगर अकबर के टाइम में थोड़ा सा जाइएगा तो वहां तीन तरीके की नीतियां थे। अगर राजपूत नीतियां देखा जाए तो एक तो होता था कि अपने तरीके से मान जाइए, मतलब प्रेम से। दूसरा होता था वैवाहिक संबंध स्थापित करके उस क्षेत्र को जीता जाता था, उस राजा का दिल जीता जाता था। और तीसरा जो होता था वो होता था युद्ध करके किया जाता था। यहां दो ही है अभी। तो पहला जो वैवाहिक संबंध स्थापित किया गया वो किसके टाइम में, तो ध्यान रखिएगा आपको कि बिंबिसार के टाइम में। क्लियर हो गया। अलग-अलग शादी किया था। अब देखिए ये पॉइंट को देखिए, थोड़ा सा इस पॉइंट को थोड़ा सा समझ लीजिए ताकि मजा आ जाए आपको। बिंबिसार ने अंगराज पर अधिकार कर लिया और मगध की राजधानी राजगिरी में स्थापित कर दिया। बिंबिसार के शासनकाल में मगध साम्राज्य जो है एकदम पूरी तरीके से चरमोत्कर्ष पे था। अवंती राज्य के शासक, ध्यान रखिएगा, चंड प्रद्योत की चिकित्सा हेतु जो है राजवैद्य जो है जीवक को उज्जैन में भेजा जाता, जिससे दोनों तरफ से मैत्री संबंध जो है बंध जाता है। बिंबिसार भारतीय इतिहास का पहला शासक था जिसने अस्थायी सेना रखा। अब तक अस्थायी सेना किसी ने नहीं रखा। पहला ऐसा शासक है बिंबिसार जिसने अस्थायी सेना रखा, इसीलिए उसे सैन्य नाम से संबोधित किया गया। बिंबिसार ने पहली बार अपनी सेना में हाथियों का प्रयोग किया गया। अब देखिए तीन चीज, बिंबिसार पहली बार है जो शादी करके अपने क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र को अपने में मिलाता था। एक तो ये भी पहला शासक ऐसा हुआ इतिहास में, भारतीय इतिहास में। दूसरा, पहला इतिहास में ऐसा शासक हुआ जिसने अस्थायी सेना रखा। तीसरा, उस सेना को रखा तो उसमें हाथी जो है पहली बार इसने शामिल किया। किसने? तो बिंबिसार ने। बहुत इंपॉर्टेंट है, एकदम दिमाग में रख लीजिए। बिंबिसार के शासनकाल 544 ईसा पूर्व से चार सौ बिरानवे ईसा पूर्व के मध्य माना जाता है, यानी ईसा से पहले। बिंबिसार ने अपने ज्येष्ठ पुत्र जो है दर्शक को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया। जो ज्येष्ठ पुत्र था उसी को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया, परंतु उसने कनिष्ठ पुत्र अजातशत्रु ने अपने पिता को बंदी गृह में डाल दिया और स्वयं को जो है, मतलब क्या, अपने पुत्र को बिंबिसार को जो है क्या कर दिया गया, एक सेकेंड, हाँ, कनिष्क पुत्र जो है अजातशत्रु ने, जो कनिष्क का पुत्र अजातशत्रु था, उसने अपने पिता को बंदी गृह में डाल दिया और स्वयं जो है ये क्या बना, शासक बन गया। क्लियर है? आइए, अब थोड़ा सा अजातशत्रु को देखते हैं। अजातशत्रु का शासनकाल चार सौ बिरानवे से चार सौ साठ ईसा पूर्व माना जाता है। अजातशत्रु ने कौशल नरेश प्रसेनजित प्रसेनजित को युद्ध में पराजित करके सीधे बाध्य किया और अपनी पुत्री वजीरा से विवाह करके काशी जो है दहेज में हासिल कर लिया। किसकी कहानी हो रही है? अजातशत्रु की हो रही है। अजातशत्रु की दूसरी शादी वैशाली में होता और इस युद्ध में जो है क्रम में उसने पाटली ग्राम में एक सैन्य छावनी का निर्माण करवाता और कालांतर में पाटलिपुत्र कहलाता और मगध साम्राज्य की राजधानी आगे चल के बनती है पाटलिपुत्र। नेक्स्ट है वज्जी संघ में फूट डालने, सॉरी वज्जी संघ में फूट डलवाने में अजातशत्रु के मंत्री वस्सकार ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अजातशत्रु ने महाशिला कंटक तथा रथ मूसल जैसे नवीन शस्त्रों का प्रयोग किया और राजगृह के किलाबंदी भी करवाना शुरू कर दिया गया था। अजातशत्रु ने अजातशत्रु के पश्चात उदयनी ने मगध का राजा बनता। अजातशत्रु के बाद जो है उदयनी मगध का राजा बनता। इसने सोन, गंगा और पुनपुन नदी में घिरे पाटलिपुत्र को मगध की राजधानी बना देता है। अब आइए शिशुनाग वंश, नागदशक यानी कि हर्यक वंश के अंतिम शासक, ध्यान रखिएगा हर्यक वंश के अंतिम शासक जो अत्यंत विलासी और निर्बल था, नागदशक अंतिम राजा बन रहा। किसके? हर्यक वंश के। प्रजा के विद्रोह करके उसे सत्ता त्यागने पर विवश कर दिया और ऐसे में काशी के तत्कालीन अमात्य यानी राज्यपाल तथा राज्य के सेनापति शिशुनाग ने चार सौ बयालीस ईसा पूर्व में सत्ताहीन होकर शिशुनाग वंश की स्थापना कर दिया, यानी कि सॉरी सत्ताहीन नहीं सत्ताशीन करके जो है शिशुनाग वंश की स्थापना कर दिया। शिशुनाग ने वैशाली को अपनी राजधानी बनाया। ध्यान रखिएगा शिशुनाग वैशाली को अपनी राजधानी बनाया तथा अवंती, वत्स और कौशल को मगध साम्राज्य में जो है शामिल कर लिया। शिशुनाग का पुत्र कालाशोक अथवा कावर निन अथवा काकवर्ण अत्यंत प्रतापी शासक था। उसने पाटलिपुत्र को मगध साम्राज्य की अस्थायी राजधानी बना दिया। कालशोक के शासन काल में वैशाली में द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था। कालशोक के टाइम में ही वैशाली में जो है द्वितीय बौद्ध संगति आयोजन किया गया था। चलिए दोस्तों नंद वंश जो है नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, क्योंकि वीडियो छोटा रहता है ना, मजा आता है पढ़ने में और पढ़ाने में भी मजा आता है और आपको सीखने में भी मजा आएगा, क्योंकि ज़्यादा बड़ा बन जाए तो फिर वो बोरिंग जैसा लगता है। इसलिए आज के वीडियो को यहीं तक है। नेक्स्ट कल जो है नंद वंश का पढ़ेंगे, डेली पढ़ेंगे, थोड़ा ही थोड़ा पढ़ेंगे, लेकिन एग्जाम से दस दिन के पहले जो है पूरा बिहार स्पेशल ही नहीं, पूरा का पूरा प्रीलिम्स का कवर करवा देंगे हम। ये मेरी जिम्मेदारी है। बस साथ आपको चलना होगा, साथ देना बंद कीजिएगा। उस जो भी पार्ट को ला रहे हैं, जो भी सब्जेक्ट ला रहे हैं, नहीं साथ दीजिएगा, उसको हम छोड़ देंगे वहीं पे। जहां साथ छोड़िएगा वहीं सब्जेक्ट भी और BOOK भी छूट जाएगा। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में आते हैं। Thank you.